SUMBUL तौकीर खान SUMBUL तौकीर खान का एक इंटरव्यू सामने आया है जहाँ पे उन्होंने बात करी है अपने डार्क स्किन के बारे में। उन्होंने बोला है कि लोग मुझे काली कहते थे, लोग मुझे अप्रिशिएट नहीं करते थे और ये सब की वजह से मैं इतना डीमोटिवेटेड फील करती थी। मुझे ये फील होने लग गया था कि मैं कभी भी एक लीड एक्ट्रेस नहीं बन सकती। मेरे अंदर हमेशा से ये बात थी कि मैं लीड नहीं कर सकती, मैं हीरोइन मटेरियल नहीं हूँ। SUMBUL ने ये कहा कि जब मुझे imli का ऑफ़र आया तो मैंने साफ मना कर दिया कि मैं नहीं कर सकती, क्योंकि मुझे था कि मैं काली हूँ और लोग ऐसा बोलते हैं तो मैं imli नहीं कर सकती। तो उन्होंने, यानी कि जो वहाँ के डायरेक्टर प्रोड्यूसर थे, उन्होंने कहा कि आप अपना कोई ऑडिशन भेजिए, है ना, कोई ऑडिशन की वीडियो भेजिए। तो मैंने जो मेरी सबसे ख़राब वीडियो थी वो उठा के भेज दी। दो हफ्तों तक उन्होंने मुझे कॉल नहीं किया और मुझे समझ में आ रहा था कि अगर कॉल नहीं आया है तो इसीलिए नहीं आया क्योंकि मैं डार्क स्किन हूँ, है ना। लेकिन फिर दो हफ्ते बाद जब कॉल आया मुझे और उन्होंने कहा कि आप शूट के लिए आ सकती हो, तो मुझे लगा कि अच्छा, यानी कि लोग आ, मेरे सबसे ख़राब ऑडिशन से भी मुझे सेलेक्ट कर सकते हैं। SUMBUL ने इस बारे में भी बात करी कि जब मैं शो कर रही थी स्टार्टिंग के डेज़ में, इनिशियल डेज़ में, लोग कहते थे या कैसी एक्ट्रेस को लेके आए हो, कितनी काली है। चीज़ें तब चेंज होना शुरू हुई जब लोगों ने टीआरपी देखी। जब टीआरपी 2.2, 2.1 ऐसे आने लग गई मेरे शो की, imli की, तब लोगों को समझ में आया कि SUMBUL अच्छा काम करती है। तब लोगों ने मेरी स्किन को नहीं देखा, मेरी एक्टिंग को देखा और मुझे लोगों ने बनाया है, मुझे फैंस ने बनाया है। SUMBUL का ऐसा कहना है। SUMBUL साथ ही साथ ये कहती हैं कि मुझे अपने आप पे बिल्कुल भी विश्वास नहीं था, भरोसा नहीं था। ये जो भरोसा आया है ये जब imli सक्सेसफुल हुआ और उसके बाद जिस तरीके का प्यार लोगों ने मुझे दिया है, ये भरोसा मुझे वहीं से आया है। और अब मुझे इस बात का रियलाइजेशन होता है कि अगर मैं डार्क स्किन हूँ तो मैं ऐसी ही हूँ और लोग मुझे ऐसे ही प्यार करेंगे। SUMBUL से जब ये पूछा गया कि आप हेटर्स को क्या कहना चाहेंगी, जब लोग आपको नेगेटिव कमेंट्स करते हैं तो आप उस पर क्या कहना चाहेंगी, तो SUMBUL ने कहा कि देखो, नेगेटिव कमेंट से मुझे फ़र्क पड़ता है, डेफिनेटली मुझे फ़र्क पड़ता है, लेकिन मैं उनको छोड़ देती हूँ, क्योंकि अगर आप negetivity दिमाग में रखोगे तो वो आपको धीरे धीरे बहुत ज़्यादा परेशान करेगी। जब आप उनको ध्यान ही नहीं दोगे तो वो चीज़ आपको कम परेशान करेगी। तो मैं ध्यान ही नहीं देना चाहती हूँ।
तो SUMBUL का ये जो इंटरव्यू था, ये जो स्पेशली इसीलिए था कि आप अपनी डार्क स्किन के बारे में विमेंस डे पे SUMBUL ने ये इंटरव्यू दिया है ई टाइम्स को, और वहाँ पे उन्होंने अपने इस डार्क स्किन वाली बात पे राज से पर्दा उठाया है। आपको क्या है कहना, SUMBUL की डार्क स्किन मैटर करती है या नहीं मैटर करती है? मेरी राय जाननी है तो आप ये समझिए कि डार्क स्किन फेयर स्किन कुछ नहीं होता है, होती है इंसान की पर्सनैलिटी हो, अगर कुछ होता है तो वो इंसान का नेचर, बिहेवियर, वो दूसरों के साथ कैसा बिहेव करता है, वो अपने काम को कितनी बखूबी करता है, मैटर ये सारी चीज़ें करती हैं। स्किन डार्क है या फेयर है ये तो ऊपर वाले की देन है, ये हमारे हाथ में नहीं है चीज़ें। आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, ये मेरी राय थी। आ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।